दूस्टों, इस वीडियो में हम बात करने वाले है जीला सिक्छा अधिकारी, जीला दक्षिड वस्तर दंतेवाडा की दरब से यहाँ पर एक विग्यापन जारी हुआ है जिसमें यहाँ hunters डिसंबर को जारी हुआ है जिया जूविग्यापन है इसमें यहाँ इसमें यहाँ प पर फिजिक्स विशय में पिजिक्स विशय के लिए एक पद है यहां पर जिसके लिए आपर सवीधा भरती यहां पर चारी किया गया है जो कि आपका जिन्होंने भी IIT, NIT या फिर IISC से इसके लिए आपर आविधन कर सकते हैं यहां पर त्यारी कराना है यह जो पद है इसके लिए यह जो जिला प्रसासन दंते वाड़ा द्वारा जो छुलो आस्मान एक यूजना चलाया जा रहा है गन्या आवासी परिसर कारली और गीदम दो जगहों में जिसमें यहां पर ग्यारवी और बारवी में पढ़ने वाले जो विध्यारती हैं उनको मेडिकल और इंजिनिरिंग के जो कॉंपेडिशन एक्जाम्स होते हैं नीट और जे डबली जिसका यहां पर त्यारी कराना है सेजन 2022-23 के लिए तो इसके लिए पर जो मास्टर प्रसिक्षा को जिन्हों ने भी IIT NIT से यहां पर पढ़ाई किया है उनके लिए यहां पर वेकेंसी निकाला है समवीदा पर इसके लिए पर वाकिन इंटर्यू के ब्योस्ता किया गया है जो कि जिला सिक्षा या प्रसिक् पर गराई चैसे सग आसे फैसे पड़कर में ठीक्रण घ्रे को एक तक मेंटिक लिए अपर बढ़िंचीनेरिंग इंपार्ट्मेंग अ तो इन आइस इस यहां ünden इंजिनेरिंग डिपार्टमेंट में या तो iits नits या iiscr या आइसी या फिर या फिर इस्टेट गौवर्फिंट या फिर एम वगरह में जिनों ने भी अपना इन्जिनेरिंग का तो पढ़ाई किया है वह युद्य की आविदान कर सकते हैं इसके लिए आपको 75,000 75,000 एक मुस्त वेतन दिया जाएगा यह जो है आपको वाकिन इंटेरू जो है 9 जनवरी 2023 को सुपे 10 बजे से यहाँ पर रखा गया है आप इसके लिए यह जो डाइट दंते वाड़ा परिसर जाकर आप इसके लिए इसमें सामिल हो सकते हैं इसके लिए आपको यहाँ पर यह बता दिया हूँ समय यहाँ पर टाइम डीडियल से दिया गया है इसका जो विश्तार पुरक जनकायरी के लिए आप दंते वाड़ा की वेबसाइट में जाकर चेक कर सकते हैं इसमें जो अनुभाव का जो है क्राइटीरिया यहाँ पर इस प्रकार दिया गया है कि इसमें आपको यहाँ पर पीजी एक तो पोस्ट ग्रेजवेट और अनुभाव का नंबर कितने प्रकार्स मिलेगा कितने वर्स का कितने यहाँ पर यहाँ पर पॉइंट से दिया गया है आप चेक कर लेंगे आपके पास जितना अनुभाव होगा उसके हिसाब से अब इसके मैं वाला है आप तीन माहा से पहले नोटी क्षPlease देने से पहले आप इस पहले हैं पर त्याग्पद्र नहीं दे सकते अगर देना होगा तो आपको तीन माहा का जो बेतन है उसको जमा करना होगा ठीक है इसके लिए जो चेन होगा वह यहाँ पर तूरंद कर रोएं और इसक जहां सबसे पहले हैं पर इसका जो डीटेल्स है जितने वेकेंसिस आता है चतिस गड़ में उसके बारे में हम यह पर आपको पता चलते रहेगा तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद और ऐसे ही ने जौब अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं तव देंवादू